और अब EVM पर सियासी चरहाई का विश्टेशन सुनिए UP में बवाल लेकिन पंजाब में नहीं है कोई सवाल ये बड़ा मैतरपून पॉइंट है पंजाब में भी चुना हुए है वाँ पर आम आदनी पार्टी का अरविंद के जिरिवाल की पार्टी को भगवांतमान की अगवाई में एक्जिट पॉल आने तक EVM का मुद्दा गायब ता EVM पर कोई सवाल नहीं खड़ा करना था लेकिन जैसे एक्जिट पॉल आया तो EVM पर कई गंभीर सवाल खड़े होने लगे EVM नहीं जनता की राय से होता है एक्जिट पॉल और एक्जिट पॉल को नियंतित करने से किसी पॉलिटिकल पार्टी को क्या फायदा होगा क्योंकि डिब्बे में किस्मत बंद हो चुकी है इसी EVM से मद्यपरदेश शत्रिजगर में कॉंग्रेस की सरकार बनी थी हाला कि मद्यपरदेश में तो क्योंकि सिंधिया बीजेपी में आ गए तो सरकार गिर गई EVM के वोट से ही राजस्तान पश्रियों मंगाल में सरकार बनी थी आप याद करिये ममतब एनरजी भी जब चुना हुआ थी इसरे चौथे राउंड तक बोड़ी थी EVM में घरबर हो सकती है लेकिन जब करोना की सेकेंड वेव आई और उसके बाद नतीजे देखने को मिले तो EVM बिल्कुल दुरुस्ति किसी ने कोई सवाल ने खड़ा करा बीजेपी को बड़ा दिखे तो EVM में खोट हो जाती है चार राजियों में EVM सही है लेकिन UP में गलत कैसे है ये एक बड़ा सवाल खड़ा होता है मेरे साथ बात करने के लिए कई महमान जुड़े है मेरे स शाती साथ वरिष्पत्रकार भी है राइटर भी है संजे कुमार में सचुड़ेंगे CSDS के है और चुनाव विश्टेशक है जाने माने मेरे साथ अतुल सक्षेना है नेता समाजवादी पार्टी के अचारे प्रमोद कृष्णम है कॉंग्रेस पार्टी के वरिष्ट नेता ह स्टार प्रचारक भी है और फाई यार भी आज तर दर जोई है आप तमाम लोगों का बिनंदर हैं लेकिन मैं शुरुबात आप से करता हूं शांतिनों गुपता चालिस सेकिंड में आप से जाना चाहूंगा यह इवियम उत्तरप्रदेश में आकर बेवफा क्यों हो रही ह देखिए मुझे अखिलेश आदब के लिए कहना पड़ेगा बड़े नेता है उनका को वैक्सीन जो भारत के सैंटिस बनाते हैं उसमें बिलीव नहीं है जब उत्तरप्रदेश की एटीएफ आतंगवादियों को पकड़ती है उस पुलिस में उनका बिलीव नहीं है उनका की सिस्टम में बिलीव नहीं है अमिश आपको जानके हरानी होगी उनकी 33 पसंट इंटेंस है सत्रवी लोग सवा में लगनव से पांच गंटे उटके दिली नहीं जाते हैं अगर भारत का जो एलेक्शन कमिशन है कई देशों में एलेक्शन की कंसल्टिंग करता है कई देश अचैनल के मानके में से फूछता हूं जो ट्रेंइंग वाली का just saying one time में बता पाएंगे उनको अपने करता हों के लिए जब हार जाएंगे कल वो उसके थे बहाना चाहिए और जो कहółुंकि क्रानती को क्या अफराइबषए करना चाह रहें विसले उस पे मेरे खाल से टीका किशी करना और क्योंकि वह हार रहा है इसलिए मेरे खाल से उनके इस तरक नेता को शोबा नहीं देता मैं व्याइपी सीटों के एक्जिट पोल पे भी आऊंगा लेकिन मैं पहला रियाक्शन एक और अतुल सक्सेना के पास चले जाता हूं अतुल जी अनुराग गठाकुर जो कि केंद्रिय मंत्री है उन्होंने एक मेरे इंटिव्यू में का था चुनावों के दरान की ये वही हवा है वही सपा है और दस तारीक से पहले ही बोलेंगे अखिलेश की इवियम बेवफा है और एक्जैक्लि वही हो रहा है क्या आपको ल तमाशा आप कर रहे हैं अमीज भाई अमीज भाई देखिए तमाशा तो उत्तर प्रदेश में विगत पांच बर्सों से जो भाच्पा ने बनाया हुआ है और यह जंता का जो है जंता के साथ जो खिलवार करने काम करा जा रहा है तो जो यह आरोप लगाई जा रहे हैं यह पुछ्टी करी की इवियम मूवमेंट के साथ चौनावायों करने करानी चाहिए वो इवियम किस स्ट्रॉंग रूम से आ रही ती जो बनारस पूली जी यह एवियम रिप्लेस्मेंट का मामला है इवियम रिप्लेस्मेंट ना हो जाए मतगरना जो अभी आपने देखा एक गंटे पहले मुरादाबाद के पास एक विलारी विदानसभाई वहाँ पे मत पहांदो पत्र मिले हैं तो इस वह दरिखिए का उधर उदर उत्रपर to कि विदानसभाईा यह चाहिए वह बनारस कि बात करें बरेली कि बात करें सोनबंदर की बात करें मुरादावाद की बात करें तो वहाँ पे इस तरीके का साशन प्रसाशन जो है कारे कर रहा है और आप कहते हैं सवाल भी ना उठाएं लेकिन भी नहीं पर देशन आपक आप मुझे बताईए है लोगतन्तर में बंगाल बीजेपी घर गई तो क्या आखरी चुनाव हो गया दिल्ली में भारतेंताप पर्टी हार गई और केज़्सी बाइच तो चली रहती है कोई उपर तो कोई नीचे लेकिन लोगतन्तर में आखरी चुना वो लोग लेकिन इसके बाद भी चुना होंगे इसके बाद भी इलेक्शन होगा इस देश के अंदर ऐसा तो नहीं है अमीर जी देखिए जब तक हिंदुस्तान रहेगा इलेक्शन होगा और ये हार जीत तो लगी रहती है भाजपा भाजपा ने भी जब अपना अध्याय शुरू किया था तो दो सीटे ही आई थी बिलकुल आपकी बाजपा जूट बोल करके तीन सो पच्छी सो तीन सो पार कर जाती है तो ये जूट बोलकर करके उसने कुछ डिलीवर नहीं करा है और इसलिए पता लगेगा कल लाजपा के लोगों में जाही रहे जग जाहिए अगर गौरब भाटिया की पार्टी ने कुछ डिलिवर नहीं किया है तो कल पता लग जाएगा तो मुझे लगता है कि देखिए अमीज जी सबसे पहले तो मैं यह कहूंगा भारतिय जनता पार्टी वह पार्टी है जो लोगतंत्र को मजबूत करती है और चुनाद के परिणाम कुछ भी आएं लेकिन कभी भारतिय जनता पार्टी के वरिश्ट नेता हो या प्रवक्ता हो उन्होंने ठीकरा EVM पे नहीं फोड़ा, एलेक्शिन कमिशिन ओव इंडिया पे नहीं फोड़ा, उन्होंने हमेशा नर्मस्तक होके जनता का जो आशिरवाद मिलता है उसके लिए सादुवाद दिया है, और अब आपने जो सवाल किया है, मैं समझता हूं इसमें दोश हमीर जी आपका है, आपन से हैक हो गया, इर्शा से हैक हो गया, मीडिया ने हैक कर लिया, और इसलिए वो कह रहे हैं कि भाई किसको मैं कहूंगा कि हार गए, तो किसको हम ठीक ना फोड़े, तो दो कहावत याद आती है, कौन सी बहतर है, आप बता लिए, एक नाच नावे आंगन टेड़ा, और दू कि बीजेपी ने धर्मेंद प्रदान जो उत्तर प्रदेश के शिनाफ परभारी और केंदीय मंत्री है, वो इलेक्शन कमिशन में बोले, उन्होंने का कि अकिलेश जिस तरह की भाषा बोल रहे है, वो भाषा बहुत गलत है, जिसके अंदर अकिलेश ने बोला कि करांती ये उपर, क्या आप इसको बॉलेंस से जोर के देख रहे हैं, आपकी पार्टी? देखिए अमीर जी बिल्कुल जो धर्मेंद प्रदान जी ने आज शिकायत भी दी है, सम्विदानिक संस्थाओं में आस्ता होनी चाहिए, चुनाब जीते हारें, आपको नर्मस्तक होके उसे कबूल करना चाहिए, ये नहीं कि जीत गए, ईवियम बहुत अच्छी है, ईव मैं मैं रियक्शन लेना चाहता हूँ, अटुल सक्षेल से रिके संजे कुमार में साथ तरवाजे बारी, साथी मेरे साथ इसमें